19,25,000 रुपए का माल सहित साथीदार को किया गया गिरफ्तार। गोंदिया जिला पुलिस बल ने शातिर चोर नरेश महिलांगे को आखिरकार उसके साथीदार के साथ गिरफ्तार कर ही लिया। उनके पास से चोरी की 16 लाख की कार, 3,25,000 रुपए नगद जब्त किया गया है। देवरी थाने के तहत श्री नरेंद्र कुमार जैन के देवरी आमगांव मार्ग पर स्थित महावीर राइस मिल से 4,38,000 रुपए व नवा टोला निवासी यादव राव नरसैया पंचमवार के घर से 62,000 रुपए के सोने चांदी के आभूषण चोरी हुए थे। वहीं डुग्गीपार थाने के तहत सड़क अर्जुनी के जिला कोऑपरेटिव बैंक में चोरी का प्रयास किया गया था, जिसकी शिकायत देवरी व डुग्गीपार थाने में की गई थी। वरिष्ठों के आदेश पर देवरी व डुग्गीपार पुलिस अज्ञात आरोपियों की तलाश कर रही थी। इसी दौरान स्थानीय अपराध शाखा के पुलिस दस्ते ने गोपनीय जानकारी के आधार पर तीनों चोरियों के आरोपी छत्तीसगढ़ के वारभाट निवासी प्रदीप उर्फ दादू ठाकुर उम्र 30 वर्ष को गिरफ्तार किया और उसके पास से 3,47,000 रुपए जब्त किए गए। जांच के दौरान आरोपी ने बताया कि उनसे तीनों अपराध में अपने साथी नरेश महिलांगे के साथ मिलकर किए हैं, जिसके अनुसार शातिर अपराधी नरेश महिलांगे की तलाश पिछले 3 माह से nagpur, रायपुर, राजनांदगांव, छत्तीसगढ़ में चल रही थी। वहीं पिछले महीने उक्त आरोपी ने nagpur से 1.5 करोड़ चोरी किया था और nagpur पुलिस उसकी तलाश कर रही थी। इसी बीच पुलिस निरीक्षक दिनेश लबड़े को जानकारी मिली कि वह एक क्रेटा कार व नगद चोरी करके भाग गया है। उक्त जानकारी के अनुसार जिला पुलिस टीम उसकी तलाश कर रही थी। इसी दौरान सहायक पुलिस निरीक्षक पोपट टिलेकर को जानकारी मिली कि nagpur की वारदात में शामिल चोरी की क्रेटा कार कुड़वा में देखी गई है। आरोपी को जैसे ही लगा कि पुलिस उसका पीछा कर रही है, वह कार छोड़कर भाग निकला। पुलिस ने उसका पीछा कर आरोपी व उसके साथीदार को गिरफ्तार कर लिया। आरोपियों का नाम कलमना nagpur निवासी नरेश महिलांगे उम्र 26 वर्ष व खैरागढ़ राजनांदगांव निवासी दीपक बेघेल उम्र 22 वर्ष है। उनके पास से 3,25,000 रुपए नकद व 16 लाख रुपए की कार जब्त की गई है। आरोपी नरेश महिलांगे को देवरी पुलिस और आरोपी दीपक चंदू बाघेले को माल सहित पांचपावली nagpur को सौंप दिया गया है। INBCN news के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।